सत श्री अकाल सभी पशुपालक भाइयों को और सभी किसान भाइयों को। तो आज हम बात करेंगे पशु की जेर पे, क्योंकि पशु पालते हैं, जब पशु ब्याता है, बच्चा देता है, उसके बाद जब उसकी जेर नहीं गिरती तो उससे बड़ी परेशानी होती है। तो आज हम जो फार्मूले की बात करेंगे वो पशु को देने के बाद आधा घंटा से लेकर के एक घंटे में पशु जेर गिरा देता है, बिल्कुल आजमाया हुआ, परखा हुआ। क्योंकि कई भाइयों का हमने इसका इस्तेमाल बताया, फिर उनका वापसी हमारे पास फ़ोन आया कि हमारे पशु ने वो फार्मूला देने के बाद आधा घंटा में जेर गिरा दी थी। तो जो फार्मूले की आज हम बात करेंगे, बिल्कुल ये फ्री का है, सभी जगह जड़ी बूटियाँ पेड़ पौधा मिलने वाला है, सभी जगह, आपको कोई पाँच पैसे नहीं लगाने। और एक बात और मैं आपको बता देता हूँ, जब पशु ब्याता है, ब्याने के बाद जब जेर गिराता है या जेर नहीं गिराता है तो उसको पूर्ण रूप से ब्याह ना समझें, क्योंकि जेर एक बहुत बड़ी समस्या है। और सबसे बड़ी हम गलती कब करते हैं, जब पशु जेर नहीं गिराता है तो हम डॉक्टर को बुला करके ला करके पशु की हाथ से जेर खिंचा करके निकाल निकालते हैं। तो ये सबसे बड़ी गलती है, सबसे बड़ी भूल है। आप ऐसा कभी भी ना करें, क्योंकि पशु जब ब्याता है उसकी जेर अंदर अटक जाती है तो उसका ज्वाइंट होता है अंदर, सिलाई होती है उसकी, जब तक वो सिलाई अपनी जगह नहीं छोड़ेगी तो पशु की जेर बाहर नहीं आएगी। अगर हम ज़बरदस्ती उसकी जेर हाथ से खिंचवाएंगे तो अंदर उसके टुकड़े रह जाते हैं, पीस रह जाते हैं। वो पीस रहने के कारण फिर पशु आगे बार बार रिपीट होता है, बार बार हीट में आने लग जाता है, पशु फूल पीछा दिखाने लग जाता है और पशु जुगाली करना कम कर देता है और मेन बात पशु दूध कम कर देता है, दूध को सुखा देता है धीरे धीरे। तो ये गलती आप कभी भी ना करें, पशु की हाथ से जेर कभी भी ना निकलाएं। इससे अच्छा आप डॉक्टर को बुला करके उसके अंदर दवाई रखा सकते हैं, एक बार दो बार। अगर दवाई रखोगे तो फिर उसकी जेर ऑटोमेटिकली उसकी वो कलम हट जाएंगे और पशु जेर गिरा देता है। और उसके बाद पशु को जेर गिराने के बाद क्या करें, ये बड़ी अहम बात है। हमने पहले यूट्यूब पर वीडियो डाली भी हुई है, पशु ब्याने के बाद क्या करें या पशु ब्याने के बाद क्या खिलाएं, वो वीडियो आप ज़रूर देखें। दस बारह दिन वो आप काढ़ा पशु को देना है। वो देने के बाद जो पशु के अंदर जो मल मेला होता है, जो छटाव होता है, जब तक वो नहीं गिरता फिर भी पशु दूध पर नहीं आता, कई बार रिपीटर भी होने लग जाता है। तो जेर पड़ने पड़ने के बाद अगर खुद ने गिराई है या आपने ये फार्मूला दे करके गिराई है तो वो फार्मूला आप ज़रूर इस्तेमाल करें अपने पशु पर आठ से दस दिन दे लेकर के। उस फार्मूले की वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या आई बटन में मिल जाएगी, वहाँ जा कर के उस वीडियो को आप ज़रूर देखें। चलो अब बात करते हैं फार्मूले पे। देखिए आपको ये जो पौधा दिखाई दे रहा है, इसको बांस बोलते हैं, बांस। इसकी ये डाली होती है, टहनी होती है, इसकी अच्छी तरह से आप पहचान कर ले। देसी बांस होना चाहिए, इसकी पत्तों की पहचान अच्छी तरह से कर ले। इसको देखिए देने का तरीका क्या है।
आपको ताज़ा पत्ते, ये बांस के ताज़ा पत्ते लेकर के आने हैं, आधा किलो भैंस के लिए, 500 ग्राम भैंस के लिए। अगर गाय हैं तो आप 400 ग्राम दें। पत्ते लिया करके ताज़ा इनको कूट लें, आधा किलो पत्ते 500 ग्राम लेकर के इनकी चटनी बना लें या छोटे छोटे इनकी आप कटिंग कर लें। छोटी छोटी कटिंग कर करके दो लीटर पानी के अंदर डाल करके और उसको उबालें। उसके अंदर आपको अजवाइन, जिसको हर घर में मिलने वाली अजवाइन होती है, एक चम्मच अजवाइन डाल दें और 500 ग्राम ये पत्ते डाल करके दो लीटर पानी ले लें, डेढ़ लीटर पानी ले लें या एक लीटर पानी ले लें, जितना भी आप पानी लेते हैं। जब वो पानी आधा बच जाए, उसको उबाल उबाल कर, उबाल उबाल कर जब उबालते रहें, जब आधा पानी शेष बचे तो उसको छान करके वो पानी आपको एक साइड में रख लें। उसके बाद आपको 500 ग्राम गुड़, देसी गुड़ आपको लेना है, 500 ग्राम गुड़ लेकर के और उसके अंदर ये पानी के अंदर डाल दे, जो पानी आपने छान करके रखा है उस पानी में गुड़ को डाल करके उसको उबालें। जब उसकी आउटी बन जाएगी, छान करके आउटी बन जाएगी बिल्कुल, आउटी बनने के बाद बिल्कुल वो ठंडी हो जाती है। ठंडी होने के बाद अपने पशु को पिला दें। पशु आधा घंटा से लेकर के एक घंटा में जेर गिरा देता है। बड़ा अचूक फार्मूला, बड़ा ही गजब का फार्मूला है। आप इस video को आगे और पशुपालकों तक और किसान भाइयों तक आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि और पशुपालक भाई और किसान भाई इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ ले सके। और आप इस पेज को फॉलो कर ले। अगर यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद घंटी वाला बटन जरूर दबा दें, ताकि हम आगे जो भी video डालें वो सब video आपको मिलती रहे। सभी पशुपालक भाइयों को और सभी किसान भाइयों को राम राम, सत श्री अकाल।